पिछले टॉपिक में हम लोगों ने यूनिट एंड मेजरमेंट के बारे में सीखा था, ठीक है ना। तो यूनिट एंड मेजरमेंट आप लोगों ने सीखा। फिजिक्स क्या था, फिजिक्स क्या है, physics as a branch of measurement, जहाँ पर हम लोग मेजरमेंट करते हैं। मेजरमेंट करने के लिए हम किसी भी फिजिकल क्वांटिटी का एक फिक्स्ड अमाउंट को स्टैंडर्ड लेके उस पर्टिकुलर मेजरमेंट के साथ कंपैरिजन करते हैं, और जो स्टैंडर्ड हमने लिया था उस स्टैंडर्ड का उस मेजरमेंट में जितने बार रिपीटेशन हुआ था उसको हम लोगों ने न्यूमेरिकल वैल्यू कहा था। अगर स्टैंडर्ड जो चूजन स्टैंडर्ड हमारा था वो छोटा है तो उसका रिपीटेशन ज़्यादा होगा, अगर चूजन स्टैंडर्ड बड़ा है तो उस पर्टिकुलर मेजरमेंट में उसका रिपीटेशन कम होगा। लास्ट ईयर हमने कहा था अगर मैं इस कैप को लूँ, अगर मेरे को लेंथ को मेजर करना है तो लेंथ का एक फिक्स्ड अमाउंट लेना था। मैंने इस कैप को लेंथ का एक फिक्स्ड अमाउंट लिया, इस फिक्स्ड अमाउंट का एक, दो, तीन कितने बार रिपीटेशन इस पेज की लेंथ में हो रहा है वो इसका न्यूमेरिकल वैल्यू हो गया। अगर मैं बड़ा स्टैंडर्ड लेता तो इसी पेज के मेजरमेंट में इसका रिपीटेशन कम होता। तो कितने बार रिपीटेशन हो रहा है वो न्यूमेरिकल वैल्यू, क्या स्टैंडर्ड चूज किया है वो हमारा हो गया यूनिट, ठीक है। मास को अगर मेजर करना होता तो मास का एक फिक्स्ड अमाउंट लेते, उसको हम लोग नाम दे देते। टाइम का मेजरमेंट करना होगा तो टाइम का एक फिक्स्ड अमाउंट लेकर उसको एक नाम दे देंगे, और जो हमें नाम दे रहे हैं फिक्स्ड अमाउंट लेके इनको हम लोग यूनिट बोल रहे हैं, ठीक है ना। अब आज का जो टॉपिक है वो fundamental and derived physical quantities and fundamental and derived unit, ठीक है ना। दो चीज़ें हैं, एक fundamental and derived physical quantities हैं और एक fundamental एंड डिराइव्ड यूनिट है। दो चीज़ें यहाँ पर हम लोगों ने आज सीखनी है। यूनिट हम लोग समझ गए, अब fundamental एंड डिराइव्ड यूनिट की बात करें। अब जब हम लोग फिजिक्स को आगे कंटिन्यू करेंगे तो हम लोग देखेंगे कि बहुत सारी फिजिकल क्वांटिटीज़ हमको मिलनी है। जैसे चलिए नाइन्थ में टेंथ में हमने कौन कौन सी फिजिकल क्वांटिटीज़ पढ़ी। हमने मास पढ़ा था जिसमें हमने kilogram, gram, ton, metric ton, quintal, बहुत सारी क्वांटिटीज़ ली थी। ग्राम हम तब लेंगे जब हमको मास का छोटे छोटे मास का मेजरमेंट करना है, तो यूनिट स्टैंडर्ड चूजन स्टैंडर्ड भी हमारा छोटा हुआ ग्राम। थोड़ा बड़ा करना है तो चूजन स्टैंडर्ड हम लोग थोड़ा बड़ा लेंगे किलोग्राम। और बड़ा मास हमको दे दिया, बहुत बड़ा बड़ा मतलब हमको बहुत भारी चीज़ को बहुत भारी चीज़ को मेजर करना है तो स्टैंडर्ड जो चूजन यूनिट है वो भी हमारा बड़ा होगा, क्विंटल या फिर टन टाइप हम लोग लें। तो ये मास की यूनिट हो गई। वैसे लेंथ छोटा अगर मेजरमेंट है, कॉपी में कोई लाइन खींचा हमने उसको मेजर करना है तो हम लोग छोटा स्टैंडर्ड सेट करेंगे और हम लोग उसको सेंटीमीटर वगैरह लेंगे। थोड़ी बड़ी लेंथ, कमरे की लेंथ मेजर करनी है, थोड़ा बड़ा लेंथ मेजर करना है तो हम लोग फिर वहाँ पर मीटर की बात करेंगे या फिर हम फीट की बात करें।
अगर दो सिटीज़ के डिस्टेंस की हमको बात करनी है, मेजरमेंट करना है, तो वहाँ पर हम किलोमीटर लेंगे। मीन्स कहने का मतलब सेंटीमीटर भी ले सकते हैं, मिलीमीटर भी ले सकते हैं, किलोमीटर भी ले सकते हैं, लाइट ईयर भी ले सकते हैं। वो डिपेंड करेगा कि हमारा मेजरमेंट बड़ा है या छोटा है जो हमने मेजर करना है। अब मास है, लेंथ है, टाइम है, स्पीड है, एक्सेलरेशन है, फोर्स है, एनर्जी है, करंट है, पोटेंशियल है, मतलब बहुत सारी फिजिकल क्वांटिटीज़ हैं। तो अब इतनी सारी फिजिकल क्वांटिटीज़ को हम लोग लेते रहें और इन सब का हम लोग अलग-अलग यूनिट देते हैं, तो इतनी सारी यूनिट को याद रखना बहुत टिपिकल बैठेगा, क्योंकि इतनी सारी फिजिकल क्वांटिटीज़ हैं और इतनी सारी फिजिकल क्वांटिटीज़ को अगर हम सबको एक इंडिविजुअल यूनिट्स हम लोग देते हैं सबको, तो भाई तो बड़ा दिक्कत हो जाएगा। तो इसलिए अब फिजिक्स में क्या होता है कि बहुत सारी फिजिकल, बहुत सारी क्या लगभग सभी फिजिकल क्वांटिटीज़ आपस में कोरिलेट होती हैं और बहुत सारी फिजिकल क्वांटिटीज़ कुछ कॉमन फिजिकल क्वांटिटीज़ में डिपेंड करती हैं, ठीक है, जिनको हम लोग बोलते हैं fundamental. मतलब अब हम लोग क्या कर रहे हैं कि कुछ, जैसे हमने क्या कि मैकेनिक्स की बात करते हैं, मैकेनिक्स जहाँ पर हम लोग force, acceleration, speed, length, distance की बात करेंगे, वो मैकेनिक्स है, या मोशन की जहाँ हम लोग बात करेंगे, ठीक है। तो मैकेनिक्स में क्या है कि मास, लेंथ और टाइम, मास, लेंथ और टाइम, ये तीन क्वांटिटीज हैं। इसके अलावा जो भी फिजिकल क्वांटिटी मैकेनिक्स में आएगी वो इन तीनों पर ही डिपेंड करेगी। जैसे स्पीड, मैंने कहा speed is equal to distance upon time. अगर अब स्पीड का मेजरमेंट करना है तो भाई मैं अगर कहूँ, मैंने अगर मैं आपको एग्जांपल दूं कि मैंने कहा कोई बच्चा दस मीटर भागा, कोई बच्चा दस मीटर चला, तो क्या आप इसकी स्पीड बता लेंगे? नहीं। अब मैंने कहा कोई बच्चा पाँच सेकंड तक भागा, तो क्या आप इसकी स्पीड बता देंगे? नहीं। तो स्पीड को अगर मुझको बताना है तो मुझको ये बताना होगा या ये बोलना होगा कि जो बच्चा है वो दस मीटर का दूरी पाँच सेकंड में भागा। तो मैंने कहा अच्छा, speed equal to distance upon time, फट से फॉर्मूला लगाया, speed equal distance upon time, distance दस मीटर है, टाइम पाँच सेकंड है, अच्छा ten by five, two metre per second, फट से आपने स्पीड बता दी। लेकिन क्या किया इस चीज़ में हमने, करा क्या है सोचिए, इसमें हम लोगों ने लेंथ और टाइम को आपस में कनेक्ट किया है। तो स्पीड जो है वो ना तो अकेले लेंथ पर डिपेंड कर रही है, लेंथ पे डिपेंड कर रही है, लेकिन अकेले लेंथ पर डिपेंड नहीं कर रही है, केवल टाइम पर डिपेंड नहीं कर रही है, टाइम पर डिपेंड कर रही है, लेकिन केवल टाइम पर डिपेंड नहीं कर रही है। अगर हमको स्पीड को बताना है तो हमको इस बात को क्लियरली बताना होगा कि वो कितना लेंथ कितने टाइम में भागा या उसने कितना लेंथ कितने टाइम में कवर किया। मतलब हमको लेंथ भी बताना है और हमको टाइम भी बताना है। तो स्पीड कितने लोगों पर डिपेंड करेगा जी? दो लोगों पर, लेंथ पर भी और टाइम पर भी। मास, लेंथ और टाइम मैकेनिक्स में हम लोग क्या करें, fundamental है। जबकि स्पीड क्या है, स्पीड दो fundamental पर डिपेंड करके बना, तो ये डिराइव्ड हो गया जिसको हमने दो fundamental से बनाया।
तो fundamental physical quantities are those physical quantities जो केवल और केवल खुद पे डिपेंड करेंगी, बाकी फिजिकल क्वांटिटीज पे डिपेंड नहीं करेंगी, या वो फिजिकल क्वांटिटीज जो दूसरी फिजिकल क्वांटिटीज पे डिपेंड नहीं कर रही हैं उनको हम लोग Fundamental Physical Quantities कहेंगे। और उन Fundamental Physical Quantities की जो यूनिट्स होंगी उनको हम लोग fundamental units बोल देंगे, ठीक है ना। अब अगला केस क्या है, Derived Physical Quantities। अभी थोड़ी देर पहले क्लियर किया आप लोगों ने कि जो स्पीड था वो स्पीड जो था वो लेंथ और टाइम पे डिपेंड किया, मतलब स्पीड दो Fundamental से मिलकर बना, तो वो क्या हो गया भाई हमारा Derived Physical Quantities हो गया, ठीक है। जैसे अपनी जो क्लास है, पूरा का पूरा जो क्लास अपना इलेवेंथ का है वो डिराइव्ड है, और उस क्लास में हम जितने भी बच्चे जो बैठे हैं या टीचर्स हैं वो मिलके क्या बना रहे हैं, क्लास बना रहे हैं। तो हम इंडिविजुअल जो हैं बच्चे वो Fundamental होगा और उनसे जो मिलके बना वो क्या हो गया, डिराइव्ड हो गया, सिंपल सी बात है ना। तो उसी तरीके से Fundamental Physical Quantity जो केवल खुद पर डिपेंड करेंगे, बाकी क्वांटिटी पर डिपेंड नहीं करेंगे। Derived Physical Quantities जो दो या दो से ज़्यादा Fundamental Physical Quantities से मिलकर बनी हो उनको हम लोग Derived Physical Quantities बोलेंगे। Fundamental Physical Quantities देखिए मैकेनिक्स में कितनी है, मास, लेंथ और टाइम, कुल मिला के सात Fundamental Physical Quantities होती हैं, ठीक है। और जितनी भी Derived Physical Quantities हैं वो इन सातों से ही मिलकर बनी है। मतलब हमको Derived Physical Quantity याद रखनी है, हमको लॉज याद रखने पड़ेंगे, लेकिन हमको बेसिक याद रखना है केवल सात फिजिकल क्वांटिटीज, और जितनी भी Fundamental है वो केवल इन सातों से ही आपस में किसी न किसी रिलेशन से बंधी होंगी, कनेक्ट होंगी। तो पहले हम लोग Fundamental Physical Quantities पढ़ते हैं, सीखते हैं कि कौन-कौन सी होती हैं, फिर सुनते हैं Fundamental Physical Quantities कौन सी हैं जो केवल खुद पे डिपेंड कर रही है, बाकी लोगों पे डिपेंड नहीं कर रहा है। जैसे मास, लेंथ और टाइम की बात करते हैं, इसका कोई लेंथ है, इस पेन का लेंथ है, इस पेन का मास है, ठीक है ना। अब इस पेन का लेंथ अभी जो मैं मतलब दिन के या सुबह के आठ बजे कुछ है, नौ बजे भी इसका लेंथ वही होगा, दस बजे भी उसका लेंथ ही होगा, बारह बजे भी इसका लेंथ वही होगा, मैं अगर इसमें चेंज ना करूँ, और मास भी वही रहेगा। मतलब इसका लेंथ और मास टाइम पे डिपेंड नहीं कर रहे हैं। अब अगर मान लीजिए कि ये स्टील का होता और मैं इसको ताकत लगा के खींच देता, स्ट्रेच कर देता, तो लेंथ बढ़ता, यस, लेकिन मास में कोई फर्क नहीं पड़ता। That is mass, length और टाइम आपस में एक दूसरे पर इंडिपेंडेंट है, मतलब इनका आपस में कोई भी कनेक्शन नहीं है, एक दूसरे से इंडिपेंडेंट है, तो Fundamental हो गई। ये मैकेनिक्स हो गया। मास, लेंथ और टाइम, मास, लेंथ और टाइम किसमें है, मैकेनिक्स में। थर्मोडायनेमिक्स में अगर हम लोग आए, देखिए थर्मोडायनेमिक्स में अगर हम लोग आए तो थर्मोडायनेमिक्स में भी कुछ Fundamental है। कौन है?
तो थर्मोडायनामिक्स में जो होता है वो अपना टेम्परेचर, कौन? टेम्परेचर क्या है? Fundamental, और अमाउंट ऑफ सब्सटेंस भी कह सकते हैं, जिसको हम लोग मोल से रिप्रेजेंट करेंगे, केमिस्ट्री में हम लोग उसको सीखेंगे, ठीक है। तो कितने हो गए? चार। मैकेनिक्स में कितने हैं? तीन। कौन? मास, लेंथ, टाइम। थर्मोडायनामिक्स में टेम्परेचर और मैटर ऑफ सब्सटेंस कितने हो गए? पाँच। थे कितने? सात। अब है इलेक्ट्रिसिटी, इलेक्ट्रोमैग्नेटिज्म, वहां पर इलेक्ट्रिक करंट, इलेक्ट्रिक करंट, ठीक है, वो fundamental है, कितने हो गए? छः। अब अगर हम लोग लाइट की बात करें तो ऑप्टिक्स में एक आता है, वो होता है आपका ल्यूमिनस इंटेंसिटी। ल्यूमिनस इंटेंसिटी मतलब अमाउंट ऑफ लाइट। सुबह पाँच बजे ल्यूमिनस इंटेंसिटी कम है, छः बजे ल्यूमिनस इंटेंसिटी बढ़ी, दस बजे ल्यूमिनस, ल्यूमिनस इंटेंसिटी और बढ़ी, बारह बजे ल्यूमिनस इंटेंसिटी मैक्सिमम, एक बजे, दो बजे, तीन बजे धीरे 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 ल्यूमिनस इंटेंसिटी कम होना शुरू हुआ। शाम को छः बजे ल्यूमिनस इंटेंसिटी कम हुआ। अब मान लीजिए कि बिल्कुल अंधेरी रात है तो रात के बारह बजे luminous intensity zero, amount of matter. या अपने कमरे का लाइट बिल्कुल ऑफ कर दिया रात को, बिल्कुल अंधेरा तो ल्यूमिनस इंटेंसिटी जीरो, लाइट खोला तो कुछ ना कुछ लाइट का अमाउंट है, तो ल्यूमिनस कितना ल्यूमिनस हो रहा है उसका इंटेंसिटी कितना है, तो कितनी होगी सात। कौन कौन सी? मास, लेंथ, टाइम, ठीक, मास, लेंथ, टाइम, तीन किसमें? मैकेनिक्स में। टेम्परेचर, मैटर ऑफ सब्सटेंस कितनी हो गई? पाँच। दो किसमें? टेम्परेचर और मैटर ऑफ सब्सटेंस किसमें? थर्मोडायनामिक्स में, ठीक है, कितनी हो गई? पाँच। इलेक्ट्रोमैग्नेटिज्म में कौन है? इलेक्ट्रिक करंट, कितनी हो गई? छः, समझ रहे हैं। और ऑप्टिक्स में कौन है? ल्यूमिनस इंटेंसिटी, कितनी होगी? सात। तो ये सात हमारी Fundamental Physical क्वांटिटीज है। मैं लिखने रहा हूँ, सुनिए, मैं बार बार बोल रहा हूँ, आप इसको कॉपी में नोट कीजिएगा। कौन कौन सी है? Mass, length, time, mass, length, time, temperature, matter of substance, हाँ, करंट और ल्यूमिनस इंटेंसिटी, ठीक है ना, याद हो गई, साथ याद हो। फिर last time, mass, length, time, temperature, matter of substance, current, luminous intensity. ये क्या है भाई? सात फिजिकल क्वांटिटीज हैं जो Fundamental है, जो आपस में एक दूसरे से कनेक्ट नहीं है, और जितनी भी और बाकी फिजिकल क्वांटिटीज बनेंगी वो इन सातों को आपस में कनेक्ट करके, रूल के अकॉर्डिंग कनेक्ट करके बनाई जाएंगी। स्पीड बताया था, स्पीड क्या था बताइए? Speed equal to distance upon time. कितना डिस्टेंस कितने टाइम में का, तो कितने Fundamental कनेक्ट किए? दो, तो क्या हो गया? डिराइव्ड। एरिया की बात करते हैं, एरिया क्या होता है? मैंने इसका इस पेज का एरिया लेते हैं, तो लेंथ इंटू विड्थ, तो लेंथ कितने बार रिपीट हो रहा है? दो बार। एक Fundamental कितने बार रिपीट हुआ? दो बार। ये भी क्या हो गया? डिराइव्ड। एक Fundamental भी दो या दो से ज़्यादा बार रिपीट हो सकता है, दो दो या दो से ज़्यादा Fundamental भी आ सकते हैं। तो एक Fundamental हो गया और एक Derived Physical क्वांटिटी हो गया, ठीक है ना।
तो अब Derived Physical क्वांटिटी क्या है? जो दो या दो से ज़्यादा Fundamental Physical क्वांटिटी से मिलके बनी हो, ठीक है ना। जैसे स्पीड, एक्सेलरेशन, फोर्स, एनर्जी वगैरह जितनी भी आप लोग कह सकते हो, इन सातों को छोड़कर क्या कहलाएंगे? Derived Physical क्वांटिटी, एक Fundamental और एक डिराइव्ड, ठीक है ना। अब Fundamental एंड डिराइव्ड यूनिट्स की बात करते हैं। Fundamental unit fundamental physical quantity के अकॉर्डिंग आने वाली यूनिट, यूनिट क्या है? यूनिट याद है ना, किसी भी फिजिकल क्वांटिटी का एक फिक्स अमाउंट जिसको हम लोग मेजरमेंट में उस मेजरमेंट के साथ कंपेयर करते हैं, और जितने कंपेरिजन में कितने जितने बार उस Fundamental का रिपीटेशन होगा उसको हम लोग उसकी न्यूमेरिकल वैल्यू बोलेंगे। दस मीटर, that is metre कितने बार रिपीट हुआ? आपने कहा आपके घर में एक मीटर लंबा लकड़ी, एक मीटर की लंबी लकड़ी है, आपने उस लकड़ी को अपने आपके घर में कोई बड़ा सा हॉल है उससे उसको कंपेयर करना शुरू किया, तो वो लकड़ी मान लीजिए एक बार, फिर दो बार, फिर तीन बार, कितने बार रिपीट हुई? दस बार रिपीट हुई, तो इसका मतलब रिपीट दस बार हुआ, दस मीटर उसका लेंथ है। वो तो आपको बात पता है, आप इसको बार बार रिपीट नहीं करेंगे। तो Fundamental यूनिट क्या है? Fundamental Physical क्वांटिटीज के एसोसिएटेड आने वाले यूनिट को हम लोग Fundamental यूनिट्स बोलेंगे। अब होगी क्या भाई Fundamental यूनिट? आपने कहा सर मास है, हाँ, आपने कहा भाई मास Fundamental Physical क्वांटिटी है, मैंने कहा भाई बिल्कुल मास Fundamental Physical क्वांटिटी है। आपने कहा Fundamental यूनिट क्या होगी? मैंने कहा इस मास जिसको हम Fundamental Physical क्वांटिटी बोल रहे हैं, अगर मास का बड़ा मेजरमेंट है तो मैं मास का बड़ा यूनिट लूंगा, मास छोटा मास मेजरमेंट करने के लिए हमको दिया तो मास का मैं छोटा यूनिट लूंगा, ठीक है। जैसे मैं सुनार के वहाँ गया, सुनार के वहाँ पे मेरे को सोना लेना है तो मैं किलो और टन में तो बात करूंगा नहीं, मैं सुनार किलो और टन में तो बात करेगा नहीं। तो मैं सुनार के वहाँ गया, मुझको आपका सोना कुछ लेना है तो मैं ग्राम या मिलीग्राम में बात करूंगा, क्योंकि वहाँ पर मेजरमेंट छोटा है, तो इसका मतलब यूनिट भी क्या लेंगे, छोटे लेंगे, ग्राम या मिलीग्राम। अब मैं कहीं मतलब बाजार में गया, सब्जी लेने गया, मेरे को आलू लेने हैं, तो भाई मैं वहाँ पे किसमें बात करूँगा, किलोग्राम में। मुझको लोहा लेना है, बहुत मुझको घर बनाना है, सरिया लेनी है, लोहा लेना है, तो वहाँ पर हम क्विंटल में बात करेंगे। तो जितना बड़ा मेजरमेंट होगा उसके एसोसिएटेड ही हम लोग फिजिकल क्वांटिटी का यूनिट लेंगे जो उसके साथ कंपेरेबल है। अब मैं सरिया लेने गया और मैं कहूँ कि भाई ग्राम में मिलीग्राम में बात करो तो बड़ा दिक्कत हो जाएगा, या मैं सोना लेने जाऊँ मैं क्विंटल और टन में बात करूँ तो फिर बड़ी दिक्कत है। तो जितना जिस तरीके का मेजरमेंट होगा वो तो कॉमन सेंस है, उसी तरीके की आप भी यूनिट लेंगे। आपने कॉपी में एक लाइन खींचा और आप लाइट ईयर में किलोमीटर में बात करेंगे उसको नापने के लिए, वो तो गड़बड़ हो जाएगा। आप कॉपी में अगर लाइन खींचोगे तो आप उस लाइन के कंपेयर में आने वाली कोई यूनिट जैसे सेंटीमीटर या मिलीमीटर में बात करेंगे। आपको अर्थ से सन का डिस्टेंस मेजर करना है, आप सेंटीमीटर में बात करेंगे किलोमीटर में बात करेंगे तो गड़बड़ है। तो आप वहाँ पर लाइट ईयर लेंगे जो बहुत बड़ा यूनिट है लेंथ का, ठीक है ना। तो वो चीज़ है। तो Fundamental Physical क्वांटिटीज़ का एसोसिएटेड आने वाली यूनिट को हम लोग Fundamental यूनिट कहेंगे। मास की Fundamental यूनिट ग्राम भी हो सकती है, आपका किलोग्राम भी हो सकता है, टन भी हो सकता है, मीट्रिक टन भी हो सकता है। लेंथ की यूनिट क्या हो सकती है? लेंथ की यूनिट आपकी centimetre, kilometre, millimetre, light कुछ भी हो सकती हैं। टाइम का यूनिट क्या हो सकता है? सेकंड भी हो सकता है, मिनट भी हो सकता है, आवर भी हो सकता है, डे भी हो सकता है, वीक भी हो सकता है, ईयर भी हो सकता है। वो डिपेंड करेगा किसको मेजर कर रहे हैं, कितना बड़ा है कितना छोटा है मेजर कर रहे हैं। तो मास, लेंथ और टाइम। अब क्या है कि इन Fundamental Physical Quantities, अच्छा, इन Fundamental Physical Quantities के एसोसिएट आने वाले यूनिट को हमने fundamental यूनिट कहा। Derived Physical Quantities के एसोसिएट आने वाले यूनिट को हम डिराइव्ड यूनिट कहेंगे। जैसे स्पीड है, speed equal to distance upon time. Distance को अगर मैं मीटर में लूँ, टाइम को मैं सेकंड में लूँ, तो स्पीड का यूनिट मीटर पर सेकंड। डिस्टेंस को अगर मैं सेंटीमीटर में लूँ, टाइम को अगर मैं सेकंड में लूँ, तो सेंटीमीटर पर सेकंड। डिस्टेंस को अगर मैं किलोमीटर में लूँ, टाइम को अगर मैं आवर में लूँ, तो किलोमीटर पर आवर। ठीक है, वो डिपेंड करेगा कि हम कौन सी यूनिट यूज़ कर रहे हैं। और यूनिट कैसे यूज़ करेंगे, कंफर्म हो चुका है कि मेजरमेंट को देख के मेजरमेंट बड़ा है या मेजरमेंट छोटा है, उसके अकॉर्डिंग हम लोग उस यूनिट की वैल्यू को पुटअप करेंगे। ठीक है ना। तो अब क्या है कि सिस्टम ऑफ, अब मेरे ख्याल से आप Fundamental and Derived Quantities समझ चुके हैं और Fundamental and Derived Unit भी आप लोग समझ, दो टॉपिक हो चुके हैं। पहला Fundamental and Derived Physical Quantities, दूसरा Fundamental and Derived Unit। ठीक है ना। Fundamental and Derived Physical Quantities के एसोसिएटेड आने वाले यूनिट को हम लोग Fundamental and Derived Unit कहेंगे। Fundamental Quantities के एसोसिएट आने वाले यूनिट को Fundamental यूनिट और Derived Physical Quantities के एसोसिएट आने वाले यूनिट को डिराइव्ड यूनिट। ठीक है ना। अब तीसरा जो टॉपिक हम लोग करते हैं वो करते हैं system of unit. System of units. ठीक है ना। अब सिस्टम ऑफ यूनिट क्या है जी, सिस्टम ऑफ यूनिट की बात करते हैं। ठीक है ना। अब किस तरीके से बात करें, देखिए Fundamental है, डिराइव्ड है, अब इनको हम कुछ कैटेगरीज में डिवाइड, ठीक है, सिस्टम ऑफ यूनिट। देखिए अब हमने क्या किया, अपने कन्वीनियंस के लिए कुछ यूनिट सिस्टम्स बनाए। पहला सुनिएगा, सी जी एस सिस्टम, दूसरा एफ पी एस सिस्टम, तीसरा एम के एस सिस्टम, चौथा अपना एस आई सिस्टम। चार सिस्टम हम लोग यूज़ किए। अब ये चार सिस्टम हमने क्यों यूज़ किए हैं? कुल मिला के कहें भाई हमने यहाँ पर ग्रुप्स बना दिए। ग्रुप कहने का मतलब क्या है, देखिए C G S, C G S system को बेसिकली हम लोग कहते हैं सेंटीमीटर, ग्राम और सेकंड। तो यहाँ पर लेंथ किसे मेजर होगा, सेंटीमीटर में, मास किसे मेजर होगा, ग्राम में, टाइम किसे मेजर होगा, सेकंड में। कुछ चीज़ समझ पा रहे हैं, समझने की कोशिश कर रहे हैं। मतलब अगर लेंथ का छोटा यूनिट लिया तो मास का यूनिट भी छोटा लिया। M K S, metre kilogram second. अगर हम लोग मास को किलोग्राम में ले रहे हैं तो उसी के एसोसिएटेड लेंथ भी मीटर में लेंगे, सिंपल सी बात है। तो इस तरीके से हमने चार कैटेगरीज यहाँ पे की हैं। सीजीएस सिस्टम, सीजीएस सिस्टम को हम लोग गॉसियन सिस्टम भी कहते हैं।
फिर सुनिए, सीजीएस सिस्टम को हम लोग गॉसियन सिस्टम भी कहते हैं, गॉसियन सिस्टम, समझ रहे हैं। इसमें लेंथ सेंटीमीटर में, मास ग्राम में और टाइम को हम लोग सेकंड में लेते हैं, ठीक है। और एक मीट्रिक सिस्टम है, मैट्रिक सिस्टम, ठीक है ना, metric, M E T R I C, metric system. अब मीट्रिक सिस्टम का मतलब क्या है? जो कन्वर्टेबल होते हैं भाई, जिसको आप लोग 10 से मल्टीप्लाई डिवाइड करके बड़ा या छोटा कर सकते हैं, उसको हम लोग मैट्रिक, मैट्रिक वैल्यूज या मैट्रिक यूनिट्स बोलते हैं। गॉसियन सिस्टम है या इसको हम लोग मैट्रिक, मैट्रिक सिस्टम भी कह सकते हैं। कौन सिस्टम है? मास किसमें लिया जाएगा? मास किसमें लेंगे? ग्राम में। लेंथ किसमें लेंगे? सेंटीमीटर में। टाइम किसमें लेंगे? सेकंड में। कितने Fundamental यूज करी? केवल 3। तो कहाँ पर है? मैकेनिक्स के लिए यूजफुल है। एफपीएस, यहाँ पे लेंथ को लेंगे हम लोग फुट में, फुट है ना भाई, आपका हाइट मेजर होता है ना, हमेशा फुट में मेजर करते हैं। मास को लेंगे हम लोग पाउंड में, पी फॉर पाउंड। मास को किसमें लेंगे? पाउंड में। और टाइम को हम लोग लेंगे सेकंड में। तो ये कौन सिस्टम होगा बेटा आपकी? F T S, F P S system. इसको ब्रिटिश सिस्टम भी कहा जाता है। क्या कहा जाता है? ब्रिटिश सिस्टम भी कहा जाता है। और ये मीट्रिक सिस्टम नहीं है, इसको हम लोग कौन सिस्टम कहते हैं? ब्रिटिश सिस्टम भी कहते हैं, ब्रिटिश सिस्टम भी कहते हैं। और ये मीट्रिक सिस्टम नहीं है। किलो फुट नहीं सुना होगा आप लोगों ने, मिली फुट नहीं सुना, किलो पाउंड नहीं सुना होगा, मिली पाउंड नहीं सुना होगा, मिलीग्राम सुना होगा, किलोग्राम सुना होगा, समझ लो। मिली, अ, सेंटीमीटर को भी हम लोग किलोमीटर, मीटर, सेंटीमीटर, मीटर से कन्वर्ट है सेंटीमीटर, मीटर, सेंटीमीटर, किलोमीटर, ठीक है। तो ये कौन सी यूनिट है? मीट्रिक और गॉसियन। ये कौन सी, इसको हम लोग क्या कहते हैं? ब्रिटिश सिस्टम। और ये मीट्रिक सिस्टम नहीं है, हम किलो फुट किलो पाउंड नहीं कह सकते हैं। एम के एस की बात चलते हैं, ठीक है ना, एम के सिस्टम। इस एम के सिस्टम में एम लेंथ के लिए है मीटर, के किलोग्राम मास के लिए है, और एस आपका जो है ये अपना, अ, टाइम के लिए होगा, सेकंड हो गया, ठीक है। और ये भी हमारा मैट्रिक सिस्टम ही है। तो ये तीन हमने पहले पढ़े जहां पर केवल और केवल तीन Fundamental ही आए। Fundamental कितनी थी? 7। फिर रिपीट करते हैं कौन कौन सी, चलिए आप भी रिपीट कीजिए साथ में। Mass, length, time, temperature, matter of substance, current और ल्यूमिनस इंटेंसिटी। हमने यहाँ पर कितनों की बात करी? केवल मास, लेंथ और टाइम की। पहले वाले मास ग्राम में, लेंथ सेंटीमीटर में, टाइम सेकंड में। दूसरे वाले मास पाउंड में, लेंथ फुट में, टाइम सेकंड में। तीसरे वाले में मास किलोग्राम में, लेंथ मीटर में और टाइम सेकंड में यूज किया। ये दो कौन सी यूनिट्स हैं? ये दो जो हैं पहली और तीसरी मीट्रिक हैं। पहले वाले को हम लोग क्या कहेंगे? गॉसियन सिस्टम भी कह सकते हैं। एफपीएस कौन सी है? ब्रिटिश है, लेकिन ये मैट्रिक सिस्टम नहीं है। अब इसके बाद कुछ दिनों के बाद या कुछ टाइम के बाद जो हमारा है एसआई सिस्टम है, एसआई, और ये लगभग लगभग नाइनटीन सेंचुरी में 1960 के आसपास ये एसआई सिस्टम को एक्सेप्ट किया गया था, ठीक है। SI system of unit, SI system of unit को आप लोग कह सकते हैं सिस्टम ऑफ इंटरनेशनल, इस सिस्टम ऑफ इंटरनेशनल यूनिट्स, ठीक है ना, सिस्टम इंटरनेशनल यूनिट्स। तो ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट ये सब के सब अपना जो है इंटरनेशनल जितने भी हैं, जितने भी कंट्रीज हैं, हम ऑलमोस्ट सब एसआई को ही यूज़ करते हैं, सिस्टम ऑफ इंटरनेशनल। और ख़ास बात क्या है कि इस एसआई में सातों फंडामेंटल्स यूज़ होती हैं। इस एसआई में कितनी फंडामेंटल्स होती हैं? सात के सात यूज़ होती हैं। इस एसआई में सुनना, लेंथ को हम लोग रिप्रेजेंट करेंगे मीटर से, मास को हम लोग रिप्रेजेंट करेंगे किलोग्राम से, टाइम को हम लोग रिप्रेजेंट करेंगे सेकंड से। यानी कि एसआई के जो शुरू के तीन हैं वो तो एमके से मिलते हुए हैं। एसआई में इलेक्ट्रिक करंट मेजर की जाएगी एम्पियर में, एसआई में टेम्परेचर मेजर किया जाएगा केल्विन में, एसआई में अमाउंट ऑफ सब्सटेंस के लिए हम लोग यूज़ करेंगे मोल का, एसआई में ल्यूमिनस इंटेंसिटी के लिए यूज़ करेंगे हम लोग कैंडेला का। याद हो गया। एसआई में लेंथ के लिए किसका यूज़ किया जाएगा? मीटर का। एसआई में मास के लिए किसका यूज़ किया जाएगा? किलोग्राम का। एसआई में टाइम के लिए किसका यूज़ करेंगे? सेकंड का। तो वो तो एम के एस के जैसा ही हो गया तीन। अब बची कितनी थी fundamental? कितनी? सात। इसमें कितनी फंडामेंटल्स आई हैं? तीन। इसमें कितनी फंडामेंटल्स आई हैं? तीन। इसमें कितनी फंडामेंटल्स आई हैं? तीन। इसमें तीन आई हैं, इसमें तीन आई हैं, इसमें तीन आई हैं। इसमें सात के सात फंडामेंटल्स, सारी फंडामेंटल्स आ चुकी हैं। कितनी फंडामेंटल्स हैं? सात। पहला मास, किसमें? एम के एस शुरू के तीन, इसके शुरू के तीन यही हैं। Mass, kilogram, length, metre, time, second. अब करंट, हाँ शाबाश, एम्पियर सही बोल रहे हो। उसके बाद टेम्परेचर केल्विन में, ठीक है। मैटर ऑफ सब्सटेंस मोल, कितना मोल है। अमाउंट ल्यूमिनस इंटेंसिटी कैंडिला में, ठीक है। तो भाई कितनी हो गई? सात physical quantities, fundamental physical quantities हो गई। और कितने सिस्टम ऑफ यूनिट हो गए हमारे? चार सिस्टम ऑफ यूनिट हो गए। इसके अलावा दो सिस्टम ऑफ, एक और होता है सप्लीमेंट्री यूनिट्स होती हैं। सप्लीमेंट्री यूनिट्स हम लोग, मैं आपको डायमेंशनल एनालिसिस में बताऊंगा। सप्लीमेंट्री वो यूनिट्स, वो यूनिट्स होती हैं बेसिकली जिनके अपने कोई डायमेंशनल फॉर्मुलाज नहीं होते हैं। तो ये होता क्या है, डायमेंशनल फॉर्मुलाज क्या होते हैं, जस्ट अगले टॉपिक में जब हम लोग पढ़ेंगे तो वहाँ पर हम लोग सप्लीमेंट्री यूनिट्स भी सीखेंगे। हालांकि दो टाइप के होते हैं, एक रेडियन और एक स्टेरेडियन, एक प्लेन एंगल के लिए और एक सॉलिड एंगल के लिए, ठीक है ना। तो फिर सुनते हैं fundamental and derived physical quantity. फिर याद रखिएगा fundamental physical क्वांटिटीज कौन सी क्वांटिटीज हैं, ठीक है। Fundamental physical quantities, those physical quantities which are independent from each other, जो केवल खुद में डिपेंड करती हैं। कितने हैं fundamental physical क्वांटिटी? सात। कौन कौन सी? Mass, length, time, current, temperature, matter substance, luminous intensity. सात fundamental physical क्वांटिटीज हैं। इन सात fundamental physical क्वांटिटीज में से किन्हीं दो या दो या दो से ज़्यादा या खुद एक का दो बार या तीन बार रिपीटेशन के साथ मिलकर जो फिजिकल क्वांटिटीज मिलेंगी वो Derived Physical क्वांटिटीज होंगी। एरिया, लेंथ कितने बार यूज हो रहा है? दो बार। लेंथ इंटू विड्थ, भाई पाँच मीटर और चार मीटर। वॉल्यूम में लेंथ कितने बार यूज होगा? मैं अपने आप अपने कमरे को देखिए, उस कमरे की लेंथ देखिए, कुछ मीटर में आएगी।
या सेंटीमीटर में, जो भी आप यूनिट ले रहे हैं। उस कमरे की विड्थ देखिए, वो भी उस, अब अगर लेंथ आप मीटर में ले रहे हैं तो आप विड्थ भी मीटर में लेंगे और हाइट भी मीटर में लेंगे। लेंथ आपने फिट में लिया तो विड्थ भी फिट में लेंगे और हाइट भी फिट में लेंगे, यानी कि कुल मिला के तीन बार आप लेंथ का मेजरमेंट कर रहे हैं, एक लेंथ के लिए, एक विड्थ के लिए और एक हाइट के लिए। तो लेंथ की यूनिट कितने बार रिपीट होगी? तीन बार। तो वो कौन सी यूनिट हो गई? डिराइव्ड यूनिट हो गई। और वो फिजिकल क्वांटिटी कौन सी होगी? Derived physical quantity होगी। स्पीड, स्पीड में क्या था? Length upon time, length upon time. Length क्या है? Fundamental. टाइम क्या है? Fundamental. Fundamental कितने हैं? दो। कितने fundamental का यूज हुआ? दो। तो वो भी क्या होगी? Derived physical क्वांटिटी हो गई। उसके बाद हम लोगों ने क्या पढ़ा? सिस्टम ऑफ यूनिट पढ़ा। हमने आपस में ग्रुप बना लिए, हमने कहा भाई C G S, F P S, M K S. अगर आप लेंथ को सेंटीमीटर में ले रहे हैं, मास को ग्राम में लोगे और टाइम को सेकंड में लोगे, कंडीशन फिक्स कर दी। अगर आप लेंथ को फुट में ले रहे हो तो अगर आप लेंथ को फुट में ले रहे हो तो मास को पाउंड में लोगे और टाइम को सेकंड में लोगे। अगर आप लेंथ को मीटर में ले रहे हैं तो टाइम को, सॉरी, लेंथ को अगर आप मीटर में ले रहे हैं तो मास को किलोग्राम में और टाइम को आप लोग सेकंड में लोगे। तो ये हमारे तीन हो गए इसमें। लेकिन इन शुरू के जो तीन हैं, इन तीनों में तीन ही fundamental है। उसके बाद हम लोग S I standard internet system of system international में आए, तो इसमें क्या है कि, और ये भी फ्रेंच इक्विवेलेंट है, फ्रेंच के जो भी आपका हटाओ जोड़ दो भी है। तो इसमें क्या है कि इस यूनिट में हम लोगों ने क्या किया कि हमने सात के सात fundamental ली। सात fundamental में तीन fundamental बिल्कुल इसके जैसे होंगी, मास होगा किलोग्राम में, लेंथ होगा मीटर में, टाइम होगा सेकंड में, इलेक्ट्रिक करंट होगा हाँ एम्पियर में, ठीक है, टेम्परेचर होगा सही जा रहे हैं केल्विन में, ल्यूमिनस इंटेंसिटी होगी कैंडिला में, मैटर ऑफ सब्सटेंस होगा हमारा हम्म मोल में, ठीक है ना, मैटर ऑफ सब्सटेंस किसमें होगा, अमाउंट ऑफ सब्सटेंस किसमें होगा, मोल में, ठीक है। इसका दो और यूनिट होती हैं सप्लीमेंट्री, वो हम लोग आगे डिस्कस करेंगे, ठीक है। अब इन fundamental, दो या दो से ज़्यादा fundamental को यूज करके जो यूनिट बनेंगी, these are called कौन सा यूनिट, हाँ डिराइव्ड यूनिट, ठीक है ना। तो ये आपका हो गया। चलिए अब कुछ एक चीज़ करते हैं। तो ऐसा इस एसआई सिस्टम का, इस एसआई सिस्टम के इनमें से, अच्छा ये भी मैट्रिक यूनिट है, ये भी मैट्रिक सिस्टम है। कौन सिस्टम है? मैट्रिक सिस्टम है, ठीक है। तो चलिए इतना हो गया। तो ये क्या है बेटा आपकी सिस्टम ऑफ यूनिट, ठीक है ना। अब हमने फंड यूनिट एंड मेजरमेंट पढ़ लिया, ठीक है, हमने न्यूमेरिकल वैल्यू पढ़ ली, हमने यूनिट के बारे में पढ़ लिया, हमने ये पढ़ा कि मेजरमेंट की रिक्वायरमेंट क्यों है, हमने fundamental Derived Physical quantities पढ़ ली, हमने fundamental Derived यूनिट पढ़ ली, हम लोगों ने सिस्टम ऑफ यूनिट पढ़ ली। अब इनकी डेफिनेशन आती हैं, वो डेफिनेशन हम लोग नहीं करेंगे। इसके बाद हम लोग सीधे सीधे जो जाएंगे वो डिराइव, कुछ डिराइव्ड यूनिट और लेंथ मेजरमेंट की बात करेंगे, और उसके बाद सीधा हम लोग एरर एनालिसिस या सिग्निफिकेंट फिगर में चलेंगे। तो जो अगला लेक्चर होगा, अगला टॉपिक होगा, वो सिग्निफिकेंट फिगर या सिग्निफिकेंट फिगर के बारे में करेंगे। चलिए कल हम लोग जो पढ़ेंगे किसके बारे में पढ़ेंगे, सिग्निफिकेंट फिगर, ठीक है ना। इसको बड़े ध्यान से पढ़ी सुनना, किताब का यूज़ करना और नोट्स बनाइए। किताब का यूज़, डेफिनेशन आपने सुना, उसके बाद किताब से देखिए किस तरीके से लिखा हुआ है। हालांकि अगर आप ध्यान से सुने हैं तो आप खुद भी इन चीज़ों को लिख सकते हैं, ठीक है। Thank you.